हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं balushai, वो भी बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट के साथ, बहुत ज़्यादा टेस्टी, ऊपर से खास्ता और अंदर से एकदम रसीली। तो फ्रेंड्स, मैं ये नहीं कहूँगी कि हलवाई जैसा Perfect Balushahi बनाएंगे, मैं ये कहूँगी कि हलवाई से बढ़िया बनाएंगे। अगर इस तरीके से आप balushai घर में बनाएंगे ना तो कम खर्चे में हलवाई को भी पीछे छोड़ देंगे, इतना टेस्टी बनते हैं। एक एक balushai में ना दस ग्राम रस भरा हुआ है, एकदम जूसी बना हुआ है। तो इस रेसिपी को एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा इस वीडियो को। सबसे पहले हम मेजरमेंट बताएंगे आपको। तो देख लीजिए, यहाँ पे चार कटोरा लिए हैं, एक साइज़ के कटोरे हैं। एक कटोरे में भर के लिए हैं मैदा और एक कटोरे में आधा कटोरा लिए हैं यहाँ पे हम सूजी। तो फ्रेंड्स, आज balushai बनाने का एकदम खास ट्रिक बताने वाले हैं, जो कि आप पहली बार बनाएंगे ना तो उसमें भी आपके balushai एकदम परफेक्ट बनेंगे। उसमें भी पाँच से दस मिनट में एकदम जूसी, आपको सोचने का मतलब समय भी नहीं मिलेगा, इतना जूसी इतना सुंदर बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे हम घी ले लिए हैं आधा कटोरा, एक कटोरा ले लिए हैं चीनी। तो चलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले चाशनी बनाते हैं balushai के लिए। तो गैस जला लिए हैं, गैस पे चढ़ा दिए हैं कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिए हैं एक कटोरा से, मतलब सेम कटोरा से दो कटोरा चीनी और एक कटोरा डाले हैं इसमें पानी। तो आपको ना क्या करना है, मतलब चीनी के आधे पानी डालना है। इससे क्या होगा, एक से दो मिनट में आपकी चाशनी बनके तैयार होगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। यहाँ पे आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो पानी जलाते जलाते बहुत टाइम लग जाते हैं, चाशनी बनाने में टाइम लगता है। अब चाशनी में हम दो से तीन हरी इलायची को तोड़ के डाले हैं। आप केसर के धागे भी डाल सकते हैं। देख लीजिए, डालते मतलब डालते देरी जिसमें मतलब चाशनी में उबाल आने के बाद ही चाशनी बनके रेडी हो गया है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। एक उबाल आ जाए चाशनी बनके तैयार हो जाता है। और balushai के लिए ना एक तार की चाशनी बनना ज़रूरी है। तो देख लीजिए, एक तार की एकदम टाइट सा चाशनी बन के तैयार है। बहुत से लोगों को देखते हैं चीनी और पानी मेल्ट हो गया, उतार के रख देते हैं, बोलते हैं एकदम परफेक्ट चाशनी बन, ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। balushai बनाने के लिए एक तार की चाशनी बनाना ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, हम चाशनी को ढक के रख दिए हैं ताकि चाशनी मेरा गर्म रहे। गैस को बंद कर दिए हैं, चाशनी को उतार के नीचे में रख दिए हैं। तो देख लीजिए अब हम क्या किए हैं, एक बाउल ले लिए हैं, बड़ा सा ले लिए हैं परात, इसमें डाल दिए हैं दो कटोरा मैदा। यहाँ पे हम मैदा से बना रहे हैं। यहाँ पे आप गेहूं का आटा भी यूज कर सकते हैं, गेहूं का आटा भी का भी हम चाशनी बना चुके हैं इससे पहले। अब देख लीजिए, दो कटोरा मैदा में ना हम आधा कटोरा सूजी डाले हैं। सूजी को आप बारीकी करके भी डाल सकते हैं। तो हमारा सूजी जो है ना घर में हम बारीकी सूजी ही लाते हैं घर में, क्योंकि हम बहुत सारे रेसिपी बनाते रहते हैं तो कौन बारीकी करे, इसलिए हम बारीकी सूजी ही रखते हैं। सूजी और मैदा को ना अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। उसमें हम एक चौथाई चम्मच छोटे चम्मच से डाल दिए नमक और आधे चम्मच डाल दिए यहाँ पर बेकिंग सोडा। और देख लीजिए दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे आ, मैदा में। तो फ्रेंड्स जानते हैं balushai का मेन चीज़ क्या होता है, balushai का आटा लगाना। यहाँ पे जो हम आटा लगाएंगे ना, यही परफेक्ट लगना चाहिए कि मेरा balushai एकदम परफेक्ट होगा। तो यहाँ पे आपको अच्छे से ध्यान देना होगा, छोटे-छोटे बात पे ध्यान दोगे ना तो फिर रेसिपी में गड़बड़ नहीं होगा। एक बार में ही आप परफेक्ट mithai या फिर कोई भी रेसिपी बनाओ, ध्यान से देखो वीडियो को, उसके बाद बनाओ।
यहाँ पे हम दो कप मैदा में आधा कप देसी घी डाले हैं और आधा कप देसी घी के साथ पानी डाल दिए हैं। अब सबको एक साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे हम कोई कचौड़ी बनाते हैं ना एकदम खास्ता बनाने के लिए तेल या घी उसमें ज़्यादा यूज करते हैं, तो यहाँ पे भी वही हुआ है। अच्छे से इसमें हम घी डाल के साथ में पानी डाल दिए हैं। ये एक मेन ट्रिक है जो कि घी के साथ में आप पानी डालिए, वो घी ना अच्छे से खास्ता बनाता है आटे को। देख लीजिए एक साथ बहुत ही अच्छा से मिक्स हो गया है आटा में घी, क्योंकि हम साथ में पानी डाल दिए हैं यहाँ पे। देख लीजिए अब क्या करेंगे, इसमें हम एक एक चम्मच दो दो चम्मच करके पानी डालेंगे और इस आटा को गूंथते जाएंगे। देख लीजिए आटे के जैसे हम रोटी तैयार करते हैं ना, मैदे को अच्छे से गूंथ लिए हैं। तो कभी-कभी मैदे को ना आटा बोल देते हैं, तो फ्रेंड्स सॉरी इसके लिए। तो देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम आटा गूंथते जाए हैं, एक एक चम्मच करके पानी डाल रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके। तो एक बार में हम उतना पानी नहीं डाले हैं। यहाँ पर भी हम एक कटोरा पानी लगा है इसको गूंथने में। पहले हम आधा कटोरा डाल दिए थे पानी घी के साथ, उसके बाद आधा कटोरा डाले हैं। अच्छे से सॉफ्ट सा डो तैयार कर लिए हैं। पानी तो लगेगा क्योंकि इसमें हम आधा कटोरा सूजी डाले हैं, तो पानी लग गया है एक कटोरा इसमें। और देख लीजिए इसको हम दस मिनट के लिए रख दिए थे रेस्ट पे। दस मिनट के बाद देख लीजिए इसको क्या किए हैं। इस तरह से हाथ में लेना है और तोड़ तोड़ के ना एक जगह रखना है, आपको मिक्स करना है इसी तरह से। इससे क्या होगा ना, आपके टिकरी में बहुत सारे परतें होंगे और एकदम रस भरेंगे उसमें। जैसे रस में डालोगे ना एकदम सोख कर लेंगे। इस तरह से मिक्स करोगे एकदम से जाली बनेंगे। तो देख लीजिए एक ट्रिक और हम आपको बताने वाले हैं जो कि आपके balushai एकदम परफेक्ट बनेंगे पहली बार में। ये चीज़ अगर आप पहली बार बना रहे हैं balushai तो ये चीज़ करना मत भूलिएगा। अगर कम घी भी डालेंगे ना तो ये चीज़ करेंगे तो आपका balushai एकदम परफेक्ट, मेरी गारंटी है एकदम परफेक्ट बनेंगे। हम भी पहले balushai बनाते थे ना, परफेक्ट नहीं बनते थे जितना कि अब बन जाते हैं एक बार में ही, बहुत ही आसानी से। balushai बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगते हैं फ्रेंड्स, दस से बीस मिनट में हम balushai बना के एक से डेढ़ के जी तैयार कर लेते हैं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या किए हैं, इसको ना हम दस बार इस तरह से कट कर करके एक जगह रखेंगे और देख लीजिए फिर जब अच्छे से इसमें जाली पड़ते बन जाएंगे बहुत सारे। फिर इसको हम दो पार्ट में मतलब कट किए हैं, फिर लंबे से बनाए हैं, फिर छोटे छोटे देख लीजिए लोई की तरह कट कर लिए हैं। इससे क्या होगा, एक ही साइज़ के balushai बनेंगे। और देख लीजिए इसको गोल सा बनाए हैं जैसे लोई बनाते हैं रोटी बनाने के लिए। और देख लीजिए कोई सेफ नहीं है, सिर्फ गोल बनाना है और उंगली से इसमें होल बना देना है। इसी तरह से फ्रेंड्स सारे गुलाब जामुन के पीसेस हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आपके तरफ ना, आपके गांव में, आपके घर में balushai को घर में क्या बोलते हैं? मेरे गांव में ना, हम बिहार से हैं तो मेरे गांव में बोलते हैं टिकरी balushai को। तो आपकी तरफ क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। तो देख लीजिए फ्रेंड्स सारे balushai के पीसेस हम तैयार कर लिए, बहुत ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। इधर हम गैस जला के उस पर चढ़ा दिए हैं।
फ्राई पैन फ्राई पैन में हम डाल दिए हैं ढाई सौ gram refine oil. Refine oil यहाँ पे हम कम डाले हैं, रिफाइन ऑयल के जगह पे आप घी भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा उसमें मैदा डाल दिए हैं, देख लीजिए वो जब ऊपर आ गए हैं तो सारे balushai को ना हम इसमें डाल देंगे। अब हम गैस को रखेंगे हैं अभी मीडियम फ्लेम में, थोड़ा सा गुनगुना हुआ ऑयल और उसमें हम डाल दिए हैं सारे balushai को। यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से गर्म नहीं करना है। अब देखिए कितना तेज़ी से balushai फूलेगा और अच्छे से फ्राई होगा। ये चीज़ का आप ध्यान देखिएगा, ध्यान दीजिएगा। तो कितना छोटा छोटा हम balushai बनाए हैं पीसेस, और यहाँ पे देखिए कितना तेज़ी से मतलब फैलते जा रहा है, बड़ा होते जा रहा है। और देख लीजिए यहाँ पे जैसे हम सारे पीसेस डाल दिए हैं, एक बार पलट दिए हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम उंगली से जो इसमें होल बनाए थे वो बहुत छोटे हो चुके हैं, भर चुके हैं, इतना ज़्यादा फैल चुके हैं। ये balushai एकदम खास्ता बनेगा। तो फ्रेंड्स है ना बहुत ही अनोखा तरीका balushai बनाने का। तो आपको अगर अच्छी लग रही हो मेरी वीडियो तो लाइक करना मत भूलिए और फैमिली दोस्त में शेयर ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को। आपके सपोर्ट के कारण हम आगे बढ़ रहे हैं। तो फ्रेंड्स लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट करके बताइए आप लोग कैसे देख रहे हैं, कहाँ से देख रहे हैं मेरी वीडियो और आपको अच्छे लगते हैं या नहीं। देख लीजिए उलट पुलट करते हुए इसको हम फ्राई कर लिए हैं। गैस को हम अभी भी मीडियम फ्लेम में रखे हैं। तो मीडियम फ्लेम में हम पाँच मिनट तक इसको फ्राई किए हैं और देख लीजिए ये तैयार हो गया है। अब हम सारी को निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए कलर कितना अच्छा आया है। इसमें हम कोई कलर मिक्स नहीं किए हैं, ये तो आपको भी पता है। तो ऐसे ही फ्राई कीजिए आप मीडियम फ्लेम में, एकदम उलट पुलट करते रहिए एक दो सेकेंड पे। तो देख लीजिए सारे मतलब ये balushai को हम फ्राई करके निकाल लिए हैं। अब इसको हम डालेंगे चाशनी में। तो चाशनी को हम ढक के रखे हैं। इसमें क्या करेंगे, एक एक करके balushai डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालना है आपको। अगर ज़्यादा रस बना लिए हैं हम, चाशनी आप ज़्यादा बनाए हैं तो फिर इकट्ठा डाल दीजिए। तो हम चाशनी यहाँ पे कम बनाए हैं, इतना चाशनी इतना balushai के लिए काफ़ी है। इससे ना चाशनी बचेंगे और ना कुछ। चलिए हम आपको दिखाएंगे। तो सारे balushai को देख लीजिए डाल दिए एक एक करके। अब हम डालने के बाद ना एक बार इसको पलट देंगे। पलटने के बाद क्या करेंगे, इसको हम ढक के रखेंगे। तो देख लीजिए सबसे पहले हम पलट लेते हैं। देखिए चाशनी में डालने के बाद लाइट सा आ गया है balushai में, बहुत ज़्यादा मतलब रसीली अभी से दिख रहे हैं, तो एकदम से सोख करते जा रहा है। अभी हम गैस जला के नहीं रखे हैं तब पर भी देख लीजिए ये सोख जो कर रहा है, लगता है जैसे हम गैस जला के रखे हैं। अब देख लीजिए इसको हम 10 मिनट के लिए ढक दिए हैं। जैसे बोलते हैं चाशनी में डालो balushai को और 2 मिनट के बाद निकाल लो, balushai रेडी। ऐसा नहीं होता है। आप ना balushai को चाशनी में 5 से 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। देख लीजिए 10 मिनट के बाद चीनी जो है ना, जो चाशनी में बनाए हैं वो एकदम परते पड़ गए हैं इसके ऊपर। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, मुझे तो बहुत पसंद है। आपको ऐसे balushai पसंद है कि नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइए हमें। तो देख लीजिए कितना प्यारा सा बहुत ज़्यादा टेस्टी balushai तैयार है। हलवाई को भी पीछे छोड़ देंगे अगर आप इस तरह से balushai अपने घर में बनाएंगे। balushai बनाने का सबसे आसान तरीका है, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आज की रेसिपी। इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं कल नए रेसिपी।